नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और जी हम सब भी बहुत अच्छे हैं। तो चलिए करते हैं व्लॉग की स्टार्टिंग। तो एक दोनों तरफ दूध उबल रहा है, साथ में मैंने पालक रखा है। तो ऐसा क्या बन रहा है भाई, हैं? आप सोच रहे होंगे ना। तो मैं आपको बता दूँ, अभी टाइम हो रखा है रात का, तो मैं डिनर की तैयारी कर रही हूँ और डिनर के साथ साथ मैं बना रही हूँ आइसक्रीम। गर्मी आ गई ना, तो मेरे बच्चे मेरे पीछे पड़े हुए हैं, मम्मी आइसक्रीम बनाओ, आइसक्रीम बनाओ। तो मैंने कहा चलो भाई आज बना देते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक लीटर फुल क्रीम दूध लिया है और उसको अब मैं अच्छे से पकाऊंगी, उबालूंगी नहीं, पकाऊंगी, अच्छे से गाढ़ा करूंगी इसे। तो जी मैंने तो रखा हुआ है, देखो ये मीडियम आंच पर ही, क्योंकि ज़रा सा भी ध्यान हट जाएगा ना, मीडियम भी नहीं धीमी कर रखी है मैंने आज, तो दूध निकल जाएगा। और साथ में मैं खाना भी बना रही हूँ। तो फिर मैंने यही सोचा कि चलो ये भी धीरे धीरे पकता रहेगा और साथ में मेरा खाना भी बनता रहेगा। स्पेशल दूध पकाने के लिए खड़ा होना ना बड़ा टेढ़ा काम लगता है मेरे को, क्योंकि फिर ना प्रॉपर उसके पास खड़ा ही रहना पड़ता है गैस के पास ना। आप दूध को छोड़ करके कुछ काम कर ही नहीं सकते हो, दूध तो आँख बचाते निकल जाता है, है ना। वही होता है कि सावधानी हटी और दुर्घटना घटी, <laughs> वो वाला हाल हो जाता है दूध के साथ। मेरे साथ तो मोस्टली ऐसा ही होता है भाई। मुझे लगेगा कि हाँ चलो ठीक है, कितनी बार तो मैं इसको सिम भी करके जाती हूँ ना, और दूध अगर ज़्यादा होता है पतीले में तो वो भी उफन करके बाहर आ जाता है। तो चलिए छोड़िए इन बातों को। तो यहाँ पर ये देखो मैंने बादाम ले लिए, तो बादाम को मैंने पहले से ही भिगो करके रख दिया था और उनका मैं छिलका उतार लूँगी। तो कम से कम बीस, बीस से पच्चीस के आसपास बादाम रहे होंगे। और यह है कस्टर्ड पाउडर, जो कि बहुत ही थोड़ा सा था मेरे पास। मैंने कहा चलो थोड़ा सा डाल देते हैं फ्लेवर के लिए, इसलिए तो, और फिर थोड़ा कलर भी इससे अच्छा हो जाता है ना, थोड़ा सा येलो येलो कलर हो जाएगा। तो मैंने एक चम्मच के आसपास रहा होगा, एक चम्मच भी मुश्किल से रहा होगा, आधे चम्मच ही रहा होगा। तो जो भी था मैंने सारा निकाल लिया कटोरी में और थोड़ा सा दूध डाल दिया इसमें और इसको मैंने घोल दिया है। तो जी ये देखिए, और दूध को गाढ़ा करने का काम तो यही करेगा, लेकिन क्योंकि ये है ही कम तो इसलिए मेरे को दूध थोड़ा देर तक पकाना पड़ेगा। और यहाँ मैंने बादाम के कुछ के छिलके उतार दिए हैं, कुछ को मैंने ऐसे ही ले लिया है और अब मैं इनको पीस लूँगी। तो मैंने तो पीसा है दरदरा सा, आप चाहो तो थोड़ा सा महीन पीस सकते हो, आप अपने हिसाब से देख लेना अगर आप मेरे तरीके से बनाओगे आइसक्रीम तो। तो साथ में उधर मेरा खाना भी बन रहा है, तो उधर मैं बना रही हूँ पालक की सब्ज़ी। पालक की सब्ज़ी यानी कि मैं बना रही हूँ धबड़ी। तो ये मेरे हस्बैंड को बहुत ही पसंद आती है धबड़ी और चावल। तो आज हमारे घर में खाने में यही बनने वाला है। वैसे तो मैं उसे सर्दियों में ही ज़्यादा बनाती हूँ, लेकिन अभी वो पालक लेकर के आ गए थे तो उन्होंने बोला कि धबड़ी बनाओ, तो मैंने कहा चलो ठीक है धबड़ी बनाते हैं, बच्चे नहीं खाएंगे क्योंकि बच्चों को पसंद नहीं आती। तो यहाँ पर हमने, मैंने डाला है सात चम्मच के आसपास चीनी।
अगर आपको मीठा थोड़ा और तेज़ खाना है तो थोड़ा और तेज़ कर देना, लेकिन सात चम्मच के आसपास ठीक रहती है एक लीटर दूध में ना। तो यहाँ पर देखो मैंने इसको भी पीस लिया है तो बिल्कुल महीन मैंने नहीं करा है, थोड़ा दरदरा सही है। अब मैं इसको भी इसमें डाल दूँगी और अब बस थोड़ी देर और हम दूध को पकाएंगे। तो इसके अंदर थोड़ा सा दूध डाल करके सारा ही बादाम मैं वापस से इस पतीले में कर दूँगी। और जो साइड में खुरचन बनेगी ना, उसको भी मैं लगे हाथ ही निकालती रहूँगी, खुरचती रहूँगी, नहीं तो फिर क्या है ना, पतीले में जम जाएगी। तो इसीलिए रहना पड़ता है दूध के पास खड़े ना, क्योंकि अगर आप खड़े नहीं रहोगे तो वो पकता रहेगा और साथ में ना चिपक जाएगा बहुत ज़्यादा ना पतीले में। चिपकेगा तो अभी भी, लेकिन अब थोड़ा कम चिपकेगा। तो उधर मेरी धबड़ी की सब्ज़ी भी मैंने छोंक दी थी, तो वो बन रही है और साथ में मैं चावल बनाऊंगी। और मैं बोल रही थी बच्चे नहीं खाएंगे, क्योंकि सोना को तो परोठे अच्छे लगते हैं पालक के, मतलब परोठे वो खा लेती है आराम से, उसमें वो ना नुकुर नहीं करती है। लेकिन धबड़ी साग ये सब उसे पसंद ही नहीं आता। और नैना तो पालक पनीर खाना पसंद करती है। अभी वो उसके लिए मतलब धबड़ी से उसे कोई मतलब नहीं, बस पनीर होना चाहिए उसके अंदर, तो वो पालक पनीर है उसके लिए, इसलिए। तो अभी देखते हैं क्या होगा, अगर ये पनीर लेकर के आ जाएंगे तो फिर मैं पनीर डाल दूँगी इसके अंदर, नहीं तो फिर वही धबड़ी ही खाएंगे हम तो, क्योंकि इनको धबड़ी ही खानी है, इन्हें बिल्कुल भी पनीर पसंद नहीं आता। तो सबके अलग अलग टेस्ट होते हैं घर में और सबके हिसाब से हमें फिर करना पड़ता है मैनेज, है ना। तो इसलिए तो उधर दूध को भी चलाना है, साथ में धबड़ी को भी चलाना है, इसलिए तो जी दोनों तरफ ही मेरे खड़ी हुई हूँ काम करने के लिए। और फिर मैंने यही सोचा कि चलो अभी खाना ही बनता रहेगा साथ में और दूध भी अच्छे से बॉयल हो जाएगा, पक जाएगा अच्छे से ना, क्योंकि अगर सिर्फ दूध के लिए खड़ी रहूँगी ना तो फिर अच्छा नहीं लगता, मतलब मेरे को ऐसा लगता है कि नहीं यार सिर्फ दूध के लिए क्या खड़े होना ना, और दूध को छोड़ भी नहीं सकते, फिर सारे पतीले में वो चिपक जाएगा। इसलिए तो मैंने कहा यही अच्छा टाइम है, खाना भी बनाती रहूँगी साथ में और आइसक्रीम का दूध भी गाढ़ा होता रहेगा। तो ये देखो अब जो कस्टर्ड था ना ये मैंने डाल दिया है इसके अंदर, और अब तो इसे आप चलाते ही रहना पड़ेगा हमें थोड़ा, नहीं तो फिर वो नीचे लगने का डर रहता है। वैसे भी थोड़ा सा ही कस्टर्ड था, ज़्यादा नहीं था, तो दूध कोई ज़्यादा तो गाढ़ा हुआ नहीं इससे, लेकिन ये कि हाँ हल्का सा फ़र्क पड़ गया था और थोड़ा इसका टेस्ट आ गया था उसके अंदर, आइसक्रीम के अंदर ना, इसलिए। और सबसे ज़्यादा ज़िद तो करी है मेरी सोना ने कि उसको ही खानी थी आइसक्रीम, बस उसके सामने एक बार बोल दो कि सोना मैं ना ये बनाऊंगी, तो भाई वो मेरे पीछे ही पड़ जाती है, मम्मी कब बनाओगे, मम्मी कब बनाओगे, बना दो। मतलब अगर मैंने रात को बोल दिया ना उसे कि सोना तो ये खाएगी तो मैं तेरे लिए ये बनाऊंगी, तो बस फिर वो मेरे पीछे ही पड़ी रहेगी। और सुबह उठते सबसे पहले बोलेगी आपने बना दिया, लाओ मेरे को दे दो। <laughs> तो उसी ने मेरे पीछे पड़ पड़ के आइसक्रीम बनवाई है अभी कि बना दो, बनाओ आइसक्रीम, बनाओ आइसक्रीम बनाओ। तो मैंने कहा चल कोई नहीं, मैं बनाती हूँ तेरे लिए आइसक्रीम। तो यहाँ पर स्पेशली उसी के लिए बन रही है आइसक्रीम।
और देखते हैं भाई उसे खाने में कैसी लगती है, इसलिए। तो क्योंकि कस्टर्ड ना मैंने बहुत ही कम डाला है और उसको थोड़ा ना कस्टर्ड का पाउडर, कस्टर्ड पाउडर का ना टेस्ट समझ नहीं आता, मतलब उसको अच्छा नहीं लगता, समझ क्या उसको अच्छा नहीं लगता। क्योंकि जब मैंने फ़र्स्ट टाइम कस्टर्ड बनाया था ना तो उस दिन ने मुझे बोला था मम्मी कस्टर्ड बनाओ, फ़र्स्ट टाइम नहीं मतलब अभी इस वाले सीज़न में। तो मेरे पीछे पड़ी रही देख करके, मम्मी बनाओ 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 ये बनाओ। तो मैंने कहा चल ठीक है बनाती हूँ, पर उससे अच्छा नहीं लगा और उसने ज़रा सा भी नहीं खाया। तो आप देख सकते हो कि एक किलो दूध पकते पकते कितना हो गया है। मतलब ये मैं आपको बताऊँ डेढ़ गिलास के आसपास हुआ होगा, डेढ़ पौने दो गिलास के आसपास इतना हुआ है दूध पकते पकते। तो बस यहाँ पर बिल्कुल गाढ़ा हो चुका है दूध और अब मैंने इसको ठंडा होने के लिए रख दिया है। तो यह है मोल्ड। अगर आपके पास भी ये वाले मोल्ड है ना तो इसमें ना दूध वाली आइसक्रीम तो मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगी जमाने में। इससे अच्छा तो होता कि मैं इसे गिलास में ही जम, जमा देती, क्योंकि एक तो इसमें निकलने में बहुत ही परेशानी होती है, बहुत ज़्यादा परेशानी हुई है मुझे इसको ना जमाने के बाद निकालने में। और ये देखो इसमें मतलब मैं क्या ही बताऊँ, तो दूसरे वाले मोल्ड होते हैं ना जो कि सिंगल सिंगल होते हैं वो ज़्यादा अच्छे रहते हैं, क्योंकि क्या होता है एक बारी में तो सारे सब कुछ खाता नहीं है इंसान ना, तो एक आध इसके अंदर रह जाएगी और जब आप उसे निकालोगे ना तो जो बाकी बची हुई है ना थोड़ा थोड़ा जो दूध रह जाता है वो सब फिर गंदा कर देता है इसलिए। और कितनी बार तो क्या होता है कि निकलती ही नहीं है। एक तो मेरी आइसक्रीम इसमें से निकली ही नहीं बिल्कुल भी, वो ऐसे जम गई और उसको मैंने ऐसे कुरेद कुरेद के निकाला है ना चम्मच से, और चम्मच भी प्रॉपर जाती नहीं इसके अंदर क्योंकि इसकी शेप इस तरीके से है। तो अगर ये वाले मोल्ड हैं किसी के पास ना तो भाई आप ना ये वाली मत जमाना, और अगर आपसे जम जाती है तो आपकी क्या ट्रिक है निकालने की आप मुझे ज़रूर बताना। तो यहाँ पर मैंने इन सबको कर दिया है फिल। तो ये देखिए, तो मतलब एक गिलास के आसपास इसमें लग गया था, और ये जो बाकी बचा है ना इसको मैं इस तरीके से गिलास में ही रख दूँगी जमने के लिए कि इसको बाद में निकाल करके और पीसेस में कट कर देंगे इसलिए। अभी तो देखते हैं अगर बच्चों को ये खाने में ऐसे अच्छा लगेगा ना तो ये इसको ऐसे ही खा लेंगे गिलास वाले को, तो ना आइसक्रीम जमने ही नहीं देंगे, क्योंकि मुझे पता है अपने बच्चों का ना। <laughs> तो ये तो मैंने जमा दिए, और इसका एक मेरे पास था नहीं स्टिक, पता नहीं कहाँ खो गई क्या हुआ, तो इसको फिर मैंने अभी ऐसे ही रखा है। बाद में मैंने इसके अंदर ना जो आइसक्रीम स्टिक होती है ना फिर वो लगा दी थी। तो इस तरीके से और ये थोड़ा ना ऊपर तक फिल हो गया। अगर मैं इसको से दबाऊंगी ना तो ये बाहर निकल आएगा उसमें ना, जो इसकी स्टिक है ना उसके ऊपर चारों तरफ चिपक जाएगा, इसलिए तो मैंने कहा चलो थोड़ा सा दूध इसमें से कम कर देते हैं। और आप देख सकते हो चम्मच से निकालना बड़ा टेढ़ा काम है इसके अंदर ना। तो फ्रेंड्स अगर आप हैं मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब, वीडियो को कीजिएगा लाइक, कमेंट कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा। तो मैं आपको बोल रही हूँ कि अब मैं इसे रख दूँगी फ्रीजर में। तो जी मैं इसको रख देती हूँ फ्रीजर में। अब हम इसको सुबह देखेंगे, क्योंकि अभी तो ये लगेगी सात आठ घंटे। तो बस अभी हमारा खाना पीना हो जाएगा। उसके बाद खाने से पहले मैंने इसको फ्रीजर में रख दिया था कि भाई फ्रीजर में रख देते हैं, फिर खाते हैं खाना आराम से बैठ करके। नहीं तो क्या ना कि सोना मेरे पीछे पड़ी रहेगी, मम्मी दे दो आइसक्रीम, दे दो आइसक्रीम। अब मैं इसको बोल दूँगी, बेटा मैंने फ्रीजर में रख दिया है इस तरीके से, तो आप भी देखिएगा। और ये देखो इतना ये बचा हुआ है गिलास में, तो वही मैं बोल रही थी आपसे कि पौने दो गिलास के, पौने दो गिलास के आसपास रहा होगा, इतना ही दूध पक गया पूरा का पूरा, एक लीटर दूध में से इतना ही दूध पक करके रहा है। तो इतना हमें दूध पकाना है। तो जिसको मैंने रख दिया है उसमें, इसके ऊपर मैंने सोचा कि ना ऐसा ना हो कि इसके ऊपर बर्फ़ जम जाए, तो मैंने बहुत कोशिश करी कि ना जमे, लेकिन फिर भी ना थोड़ा सा क्रिस्टल इस पर मतलब आ ही जाता है। पर मेरे से तो इस तरीके से आ ही गया, शायद फॉइल पेपर होना चाहिए था, तो कागज़ से कुछ काम नहीं बना इसलिए तो ऐसे गड़बड़ हो गई थोड़ी सी। तो कोई नहीं, खाने में तो स्वाद आया ही था <laughs> ऐसा नहीं खाने में स्वाद नहीं आया, खाने में तो प्रॉपर स्वाद आया, क्योंकि ये गिलास जमने ही नहीं दिया, ठंडा होते ही फिनिश कर दिया। तो ये रहे हमारे धबड़ी चावल। तो यहाँ हम लोग खा रहे हैं खाना, आप लोग भी खा लीजिए। ये देखो पानी की बोतल साथ लेके बैठी है कि बस आप खिलाओ और मैं इसको निगलूँगी, बस भर गया मेरा पेट। ये देखो यहाँ पर इनकी चल रही है मस्ती। मारो सीटी, वो नहीं आया।
जैक।
जैक।
वो ये जैक के नाम से सुनता है,
जैक।
पूरा हिला दिया मुझको। वो तो आज पायदान के पीछे पड़ा हुआ है।
Buy two get one free.
हे, मेरे बुलाने पे आ गया। तो फ्रेंड्स अभी हो चुकी है दूसरे दिन की सुबह और यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी आइसक्रीम जम चुकी है और ये देखो कितनी अच्छी लग रही है देखने में। तो चलिए अब हम इसको करेंगे डीमोल्ड और कम से कम ये रही होगी भाई बारह तेरह घंटे के आसपास फ्रीजर में ही। तो यहाँ मैंने ले लिया है पतीले में पानी, तो मैंने इसको इसमें करा डिप। और जी अब आप देखना मेरी कितनी कोशिशों के बाद ये आइसक्रीम इस मोल्ड में से निकली है। तो फ्रेंड्स अगर आप हैं मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब, वीडियो को कीजिएगा लाइक, कमेंट कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। और जो बेल का आइकॉन है ना उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आप लोगों के पास मेरे ब्लॉग की नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँचे। तो जी चलो अभी जद्दोजहद करके <laughs> इसे निकाल लेते हैं। और ये आइसक्रीम स्टिक वाली तो बिल्कुल भी नहीं निकली, बिल्कुल भी, सच में। मतलब ये तो फिर भी निकल गई जिनकी स्टिक ही प्लास्टिक की है, लेकिन वो नहीं निकली। मैंने इसको बहुत बड़ी मुश्किल से निकाला, इसलिए मैं बोल रही थी कि ये वाले मोल्ड मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आए। <laughs> मैं दूसरे वाले मोल्ड मंगाऊंगी जो कि सिंगल सिंगल होते हैं ना, उनको निकालना फिर भी ठीक रहता है, मतलब उसमें से आसानी से निकल जाती है। चलिए जी, बहुत जद्दोजहद के बाद निकल ली निकली है आइसक्रीम। तो यहाँ फिर मैंने सारी की सारी निकाल दी, बस चार ही निकाली थी, बाकी मैंने दो सी में छोड़ दी। तो देखो कितनी अच्छी लग रही है देखने में और खाने में हमें तो बहुत अच्छी लगी। हम आपको बताएं, आप भी बना करके देखना और फिर बताना आपको कैसी लगी।